हमारे पास बहुत बक्त लोग आते में भी सुनता हूँ कल एक सज्जन आये थे महितपुर तरफ से लिखे थे उन्होंने एक कुत्ते की राजनीति की आत्रा उनकी दस मिनट बात मैंने सुना एक कुत्ता राजनीति करने लगा और देरे देरे प्रधान मंतरी हो गया ऐसा लिखा उसमें बड़ा चतुर आत्मीता सुनने से ज्ञान बढ़ता है भगवान स्री राम जब अगस्त मुनी के हां गए बारत द्वास के हां गए बालमी के हां गए तो स्रोता बन गए सुना है उना है जब सिवरी के हां गए तो राम जी वक्ता बन गए तब उन्होंने प्रवचन सुनाया है याद रखना कहां सुनना है कहां सुनना है इस बात की शेटिंग अगर बिठा लोगे तो तुम राम बन जाओगे, तुम्हारा काम बन जाओगे साधन कठिन विवे, हो ये घुना छरी न्याय जो पुनि प्रती हुव नेक। बुद्धिमान दूसरों की सलाह को हस्ते हस्ते सुन लेता है। बुद्ध हीन, बिवेख हीन, किसी की बात को सुनने में अपनी तोहीनी मानता है। धोबी ने फिर कपड़ा पीट दिया। पुजारी के ओपर मेल की छीटे पड़ गई, पुजारी बहुत दुखी हुआ, वापस लोट गया, तीसरी बार फिर अशनाल किया। मुन में दुख है कि भगवान तेरे लिए में पवित्र होकर पूजा करना चाहता हूँ, तेरे में क्या इतनी ताकत नहीं कि इस धोबी को कंट्रोल कर ले। ये दोबी कैसे कपड़ा पिटता है, पुजारी रोपणा, विश्णु भगवान लच्छमी जी के साथ बैठे विए बाते कर रहे थे, अचानक उठकर खड़े हो गए, लच्छमी जीने का कहा जा रहे हो, बोले मेरा भगत मुझे याद कर आए, एक धोबी है, दुष्ट ह उसको ठीक करके आता है, भगवान खुद चल पड़े, कहानी कहती है भगवान जौस में चले, उधर से विश्णु भगवान आ रह थे हुआ है, इधर से पुजारी तीसरी बार अश्नान करके हुआ रहा है, दुबी के पास मह innocा है, और पुजारी ने तीसरी बार फिर दोबी की जात तुझे इतनी अकल नहीं तु मुझे केवल पुजारी ही समझता है क्या तेरी ऐसी की दैसी पत्थर उठाया और खीच कर धोबी के तरफ मारने चला धोबी तो मुरक था ही उसने भी कपड़ा धोना बंद कर दिया पत्थर उठा कर वो भी सामने सामने खड़ा उसी समय विश्ण भगवान आ गए तो विश्ण भगवान ने देखा कि दोनों पत्थर लेकर मार पीट करने जा रहे हैं तो विश्ण भगवान सरमिंदा होकर वापस लोट गए लच्छमी जी ने पूछा धोबी को ठीक कर दिया अरे बोले धोबी को क्या ठीक करूं ओ मेर इसलिए मैं लोट आया कि अब तुम समझो अब ना है कहने का तात्पर है शहन सेलता आपकी चरम सीवा तक बहनी चाहिए घर में भी गम खा लेना है सब देरे देरे ठीक हो जाएगा ज्यादा उल्जन मत किजिए परेशान मत हो ये शंतोस कर लीजिए यदि किशी ने आपका अपमान किया है जूटे लांचन आपके उपर लगा दिये है आपको बदनाम कर दिया है जूट मूट चिंता मत करना आग को कितना ही दबा करके रखो लेकिन जिस सामान के निचे दबाओगी उसको जब आग जला देगी तो सब को पता चल जाएगा यहां आग थी याद रखना आपके तेज और तब को कोई नहीं दबा सकता है अगर बख करके फिर आगे आजाएगे एक पती अपनी पत्नी को लेकर बच्चे को साथ लेकर हमारे आश्रम नेपाल बर्डर मिलने के लिए आया हूँ तो उसके अंदर बड़ा घाओ था पीड़ा थी तो जिस मिलन कच्छ में हम मिल रहे थे वो बैठा उसका बैटा भी था हमारे संत भी थे मैं भी था उसकी वाइब भी थी तो अपने बैटे के सामने ही अपने दुख को कहने लागा कि गुर्देओ मैं मर जाओं क्या करूं तो मैंने का हुआ क्या है क्योंकि मुझे पता भी नहीं मैं कैसे कह दो तुम मर जाओ या जिन्दा लो मैटर तो बताओ तो बोला कि ये मेरी वाइफ है ये मुझे को बदनाम करती है कि दूसरी औरत से तुम्हारा प्रेम है तो मैंने का चुपरो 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 चुप शादों से का तुम भी निकलो दोनों पती-पत्नी रहे गए हमने कहा आप बताओ फूट फूट कर वो रोया मैंने किसी दूसरी औरस से कभी संबन्द नहीं किया गुर्देओ पर हमारे उपर पडोश की औरतों ने मेरी पत्नी को बहका दिया इसको शंदे हो गया अब ये मुझे बदनाम करती है लांचन लगाती है तो मैं मर जाना चाहता हूँ क्या कर तो उसकी पत्नी भी रोने लगी तो जब दोनों खुब रो लिये दस मिनट उसके बाद दिल धुल गया रोने से भी समाधान होता है पती पत्नी के बीच में कोई समश्या हो बाप बेटे के बीच में समश्या हो दोनों बेट कर ये दी एक दिन करुणा भर के रो लोगे तो सब्दों से समश्या का समाधान नहीं होता है लेकिन आसों से समस्या का समाधान हो जाता है रोने की बाद मैंने समझाने के लिए तैयारी किया तो उनकी पत्नी ने अपने पती के पेर छे और कान पकड़ा और कहा माफ करो आज से जिंदगी में मैं कुछ नहीं कहूँगे तुम ठीक हो अच्छे हो महाँगे तो पती ने कहा मैं तुम को धन्यवाद देता हूँ जो कम से कुम गुर्दयों के चरणों में बिना समझाए समझ कई जब याद रखना किसी की उपर जूटा लांचन मत लगा और ये भी याद रखना लांचन लगाने वाले संदे वाले कारी भी मत कर आप अगर दारू की बोतल में दूद भर के लेकर चलोगे और बोतल के उपर दारू का लेबल लगा हुआ है एरिस्टोक्रेट बैक पाईपर हुईस की सराब लिखा हुआ है तो आप बदनाम हो जाओगे लोग कहेंगे दुधिया सराब लेकर जा रहा है दारू की दुकान पर खड़े हो जाओगे आप बदनाम हो जाओगे की सराब खरीद कर पीता है इसलिए ऐसे कार्य भी मत करना शाओधान और जितने ज्यादा तो मुझ्जल हो जितना आपका निर्मल चरित रहे नाम है उतना ज्यादा साओधान रहना पड़े और जिसका नाम ही नहीं है तो उसको क्या थोड़ा बहुत बदनाम भी होगा तो कौन जानता है लेकिन जिसका नाम बहुत ज्यादा है बदनाम भी जाता होगा फिर बहुत साओधान रही है जिसे मैं संत हूँ मैं बहुत साउधान वहता हूँ मैं गाड़ी में अगर बेठा हूँ तो अपनी मा को भी गाड़ी में नहीं बिठाता हूँ अगर मा बेठेगी तो मैं उतर जाता हूँ कि जाए ये ड्राइबर छोड़ कर आपको आजाए तो मेरी माँ तो बैठती नहीं थी, कभी भी मैं अपनी बहन को भी नहीं बिठाता हूँ वह आते ही नहीं हो लोग जिस दिन से साथ हो गया बात खतम पैसा हजान बाकी तो और ही बात माता हूँ बहन की क्योंकि मैं जानता हूँ मेरी माँ है मैं जानता हूँ मेरी बहन है लेकिन दुनिया के लोग जब देखेंगे तो उनको क्या लेबल लगा बुरड लगा कि आपकी मा है गुरुजी की वो तो समझेंगी गुरुदेव जी भी लेडिज लेकर घुम रहे है खाम खाम लपड़ा खड़ा वजा मेरी इस विचार से मेरी मा मुझको धन्यवाद देती थी कहती थी बच्पन से तुमारे नियम अच्छे है और साधू बन गए तो तो टाप के नियम है बहुत अच्छा है बहुत खुश होती थी और मुझे संत भी मेरी मा ने ही बनाया कि तुम संत बनो संत बनो खोग प्रवचन सुनो खोग भजन गाओ तो जब मा ने सत्संग सुना और देखा भीड तो कह रही थी मैं इतना बड़ा संत बनने थोड़े कही थी थोड़ा छोटा बनना थी तो हमने का बड़े हो गए तो छोटा हो जाओ क्या अरे बोले वह हो गए तो हो गए और बड़े हो जाओ क्या पार का उसका मन खुश होगा मैं सभी बेटे और बेटियों से कहूँगा जो भी बनो टाप क्लास के बनो शंत बनो या भक्त बनो या अफसर बनो या राजनिती में नेतागिरी करो टाप क्लास को छो आकास के उचाईयों को छो तो तुम्हारे माता पिता को इतनी प्रशनता प्राप्त होगी उनका दिल गदगद हो जाएगा कि मेरा बेटा और मेरी बेटी आज टाप पर खड़े होगे कितने लोग साधू भी बनते हैं भी खुदर-बुदर करते रहते हैं चुपे-चुपे बेड़ी पीते रहते हैं सिर में जटा, काम लटा, कपड़ा फटा ये क्या लफड़ा बना रखा है शाधू यानी साधू सब का कल्यान करने के लिए तुम हो बाबाजी और कितने लोग ग्रिष्ट बनते हैं ग्रिष्टी में भी ठीक ठाक नहीं रहते हैं माता पिता भी दुखी, साससर भी दुखी दारू भी करा रहा हैं इंग्लिस पढ़े तो नहीं हैं लेकिन नसे में इंग्लिस बोल रहे हैं कोई उनकी भासा कोई समझता नहीं है गड़ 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 बोलते चले आ रहे हैं दूसरे घर में घुश रहे हैं दूसरा घर वाला कहता है ये घर नहीं उधर है बले ऐसा ही मेरा घर है अरे ऐसा है तो उधर जाओ ये शराब पी कर आपकी पतनी दुखी बच्चे दुखी मा दुखी मैं तो आपसे निवेदन करूँगा कि माने अपने मांस की टुकड़े से तुम्हारे सरीर का निर्मान किया है ये सरीर भी तुम्हारा नहीं है ये मां का दिया हुआ है ऐसी मां को दुख मत देना, शराप पीना छोड़ देना, मांस मचली खाना छोड़ देना और मा के सुवे शाम पेर छोकर कहना मा तेरी सब तमन्ना को पूरा करने के लिए मेरा जनम को है आप बिचार करो प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की मा को मैंने देखा है फोटू में सामने नहीं अकबार में तो उसके दांत नहीं है बहुत बुड़ी है लेकिन जिस दिन ये नरेंद्र मोदी प्रधान मंत्री हुआ और अपनी मा के पेर छोने गया तो बिना दांत के मुँ खोल कर मा इतना खोशती हस रही थी और सिर पे हाथ रखा कि जाओ बेटा भारत देश की सेवा करो एक तो मा मैं हूँ और दूसरी मा ये भारत माता है अच्छी सेवा करता इतनी घरीबी को भोगने वाले माता पिता आज अपने बेटे को प्रधान मंत्री की रूप में देखकर कितना गदगद हुए किसी भी कारी को करो थोड़ा मन लगा करो अर्पित होकर करो डूब जाओ उसमें मेहनत करो और आगे बढ़ो ग्रिस ताश्रम में भी रहो टाप का मकान बनाओ ये क्या उबढ़ खावर काम चल रहा है दोसों की दारू रोज पीते हो और मकान टपक रहा है पानी बरस्ता चले बंद करो ऐसा वेशा खाना पीना कमाओ पैसा बचाओ पैसा और लगाओ पैसा मकान बनाओ ऐसा कि गाओं में टाप नंबर का हवेली में रहो गाड़ी भी लाओ टाप ताप बैठ कर चलो तो लगे कि शर्ब में जा रहे हैं ये क्या फिट फिट गाड़ी लिए खोम रहे फालती है और इतनी मेहनत करो खेती में बाड़ी में दुकानदारी में बिजनिस में लोग कहते हैं बड़ा कॉंपटिशन है मैं तो कहता हूँ अच्छे आदमी के लिए किसी फिल्ड में कोई कॉंपटिशन है ही नहीं त्री विधाम नरकसीदम द्वारव नाशनम आत्मना कामा क्रोधा तथा लोभा तश्मात एतत्रियम नितजयत जो निश्काम है निरंतर किशी की सेवा कर सकता है दो बहुई बुढ़ी सासू की सेवा कर रही है छोटी बहु को पता चल गया कि सासू के पास कुछ नहीं है तो उसने सेवा छोट दिया बड़ी बहु को पता चला कि सासू के पास कुछ नहीं है तो उसने सेवा डबल सुरू कर दिया जब इसके पास कुछ नहीं है छोटी बहु ने छोड़ दिया सेवा तुम क्यों करती हो उसने का सासू के पास कुछ भी नहीं है लेकिन सासू के पास में एक बेटा था जिसको उसने मेरी सेवा में दिया है ये कोई छोटी धरोहर नहीं है तुमारी सासू सुम को क्या देती है आपको पता है मुझे पता है तुमको पता नहीं है उसका बेटा तुम्हारी सेवा में जिंदगी भर के लिए दे देती है और वो सिकोर्टी गारड की तरह खड़ा रहता है कि मेरी पत्नी आती होगी, इंतजार करता रहता है बेटा किसका और सेवा किसकी कर रहा है कमा कर लाता है, तुम्हारे हाथ पर रखता है तुम्हे अच्छे कपड़े बिनाता है और तुमको शेमपो ग्रीम पाउडर भी ला कर देता है अपनी बुड़ी मा को कुछ नहीं देता है तो मा का बेटा तुम्हारी ड्यूटी में लगा हुआ है तो कम से कम तुम उस मा की ड्यूटी में लग जाना जिसका बेटा तुमारी ड्यूटी कर रहा है थोड़ा उसकी सेवा कर रहा निश्काम करना कुछ नहीं चाहिए मां से कुछ नहीं चाहिए सासू मां से और याद रहना जिसको कुछ नहीं चाहिए उसको सब कुछ मिल जाता है सब कुछ मिल जाता है कैसे मिल जाता है, कैसे मिला आपको बता रहो, बड़ी वहू का बेटा सिच्छा प्राप्त करके खलक्टर हो गया, छोटी वहू का बेटा फेल हो करके किशान बन गया, छोटी वहू ने कहा इतना अंतर कैसे, वो ले सासू का सेवा किया, उसका फल बेटा कलक्टर हो गया, और तुमने सासू की सेवा छोड़ दिया, तुम्हारा बेटा के बन किशान बन गया, सेवा करो, कुछ मच चाहो सासू से, कुछ मच चाहो ससूर से, कौन क्या दे सकता है तुमको, कुछ नहीं दे सकता है, और तुमें क्या चाहिए तुमारे पास क्या कम है सब कुछ है जो कम होगा तो गुरू का नाम याद करके वो भी प्राप्त हो जाएगा लेकिन कभी लालच मत करो भाव से सेवा करो अपने पती की भी सेवा करना निश्काम होकर करना कभी तुमारी वाइफ बीमार हो जाए, यह मस सोचना यह बेकार है, अब इसकी सेवा ना करें, जल्दी मर जाए, नहीं नहीं, ऐसा मस सोचना, अच्छी सेवा करना, अच्छा ट्रिटमेंट कराना, सस्थ पतनी को सब पती आदर देते हैं लेकिन बीमार पतनी कमजोर पतनी को जो पती संभालता है वही धरम पती कहलाता है धरम पती कहलाता है ऐसी कंडिशन में इसको छोड़ना मत निभा लेना सेवा कर देना आपकी वाइफ के बच्चे नहो रहे हों थो भी अकमान मत करा क्योंकि ऐसी भी दुनिया में बहुत बच्चे होचके अब क्या करोगे तुम बच्चे है थोड़ा तसम भी बंद करो हैरान क्यों हो हमारे कोई बच्चे नहीं है नहायन होंगे हमको कोई हैरानी नहीं अगर तुम्हारे वाइफ के बच्चे नहीं हैं तो धर्म को अपना पुत्र मान लेना और अध्यात्म को ही अपना परिवार मान लेना और उसी में मंगन रहना कोई दुखी दुखी कृष्ण कहते हैं कि अर्जुन अपनी कामनाओं को नियंत्रित करो सीमा तोड कामनाएं तुमको राच्छस बना सकती है जिन्दगी को नरक बना देती है सरीर में काम बासना का जोस यदि नियंत्रण नहीं हो सका तो तुम्रा अच्छस हो जाओ गलती हो जाएगी जेल में जाओगी मजबूर होकर वहाँ दस साल नियंत्रण में रहुआगी इसलिए जेल के बाहर अपने घर में ही जरूरी समझ कर नियंत्रण करो मजबूरी में क्यों नियंत्रण करो अपने आप को कंट्रोल रहुआ और याद रखना मुनसे ने जितनी गाड़ियां बनाई है सुभी गाड़ियों में ब्रेक लगाया है छोटी सी साइकिल में भी छोटा सा ब्रेक है तो कम से कम अपने जीवन की गाड़ी में भी ब्रेक लगा ला कभी क्रोध है ब्रेक लगा ला जवान से किसी को कुछ बोलने चलो मुह तक सब्दा जाए फिर मौ बंद कर लो कि नहीं बोलना है क्योंकि धनों से छोटा बाण मौ से निकली बाणी ये बहुत खतरनाक होते है निकलने के बाद आपका बस खतम हो जाता है और परिणाम दर्शी बनो दूर दर्शी बनो सुच्छम दर्शी बनो किसी कार को करना कार बात को करना पहले ये सोच लेना इसका रिजल्ट क्या है किसी बात को बोलना बात तो बात को बोलना पहले ये सोच लेना इसका रिजल्ट क्या होगा परिणाम क्या होगा जिसकी बुद्धी परिणाम दर्शी है सुच्छम दर्शी है दूर दर्शी है वो कभी धोखा नहीं खाता है नुक्सान नहीं होता है और क्रोध को भी काबू करना ये गुशा याद रखना जिन को बहुत गुशा आती है आज में एक उपाई बताते था शंकल्प ले लेना कि हमारे परिवार में कोई तीन बार एक ही प्रकार की गलती तीन बार करेगा तीन भर में तो तीन बार छमा करतूँगा चोथी बार समझाओंगा पाची बार डाटूँगा और छठी बार फिर गलती करता है तो फिर उससे हम छमा मांग देंगे कि अब ये दुष्ट नहीं सुधरेगा अब रहने तो इसको कुछ करने को ज्यादा करोगे तो जहर पी लेगा बहुत लोगों ने जहर पिया एक लड़के ने जहर पिया हॉस्पिटल भरती हुआ बच गया मरा नहीं तो मैंने पूछा तुने जहर क्यों पिया बोले जहर ज्यादा नहीं पिया था थोड़ा पिया था तो हमने गए थोड़ा क्यों पिया बोले घर वालों को डरवाने के लिए मरने के लिए नहीं पिया था ये जहर पी कर डरवाते हो जहर मत पीना आपकी माता पिता आपकी पत्नी आपका पती कभी डाट दे समझा दे मुस्करा के सुन लेना और कहना धन्यवाद धन्यवाद है जहर वहर मत पीना ये धमकी मत देना की मर जाओंगा अरे मरना आशान है पर अपनी बुराईयों को मारना बहुत कठिन है बहुत तुम मरने मारने की बात करते हो यदि बीर हो तो अपनी बुराईयों को मार कर दिखा दो तब हम समझे तुम बहुत बलवाना ये खुद को मारना तो काईरों का काम है आज तक कोई कुट्टे बिल्ली जानवरों ने भी आत्म हत्या नहीं किया है ये आदमी इतना कायर है यही एक ऐसा प्राणी जो आत्म हत्या करता है कुट्टों के पास जमीन दुकान कुछ नहीं है फिर भी जूटा रूटा खा करके जिंदा रहते है आदमी घी चुपड़ी रोटी खा कर कहता है जहर पीनूगा अरे पीना है तो दूद पीले यार जहर क्यों पीएगा जिस मा का लाल मर जाएगा उस मा पर क्या बेती की जिस पिता का बेटा लास पड़ी होगी उनकी आत्मा कित्वी दुखी होगी तेरे मरने के लिए तुहोंने जनम दिया है तुझको तुझको इसलिए डाट रहे कि तुँ अच्छा हो जा गलती मत कर बाकि मरने के लिए थोड़े डाट रहे और एक काम और करना गम भी खा लेना क्योंकि यदि सौचों कि दुनिया पूरी सुधर जाएगी परिवार पूरा सुधर जाएगा कभी भी नहीं सुधरेगा घर में एक नालायक ऐसा रहेगा जो तुमको इंजक्शन मारता रहेगा और यदि सब सुधर जाएगा तो समझ लेना कि तुम्हारी आत्मा ने बहुत पुन्निकिया है जनम जनम पुन्निकिया है और इतना किस्मत लेकर तुम पैदा हुई हो अब तुम्हें इस दुनिया में दुख नहीं मिलने वाला है जीते जी शरकानंद लिजे सब परिवारत चाहँ जैहो जैहो आज एक बात और बताओं इसी स्लोक में बात आएगी नास नम आत्मा आत्मा परमात्मा महात्मा दुष्ट आत्मा सब के भीतर एक एक आत्मा है और आत्मा कोई और नहीं है कोई आत्मा इस्त्री नहीं है पुरुष नहीं है बुढ़ा नहीं है जमान नहीं है गरीब नहीं है अमीर नहीं है आत्मा केवल आत्मा है वो चेतना है जीव है और वो सब के सरीर में है ये सरीर उसी की वज़े से जीवित है जिस दिन वो पंची निकल जाएगा सरीर मर जाएगा उसको मृत्तु कहते है ये सरीर क्यों मिला है खाने पीने भोगने सोने जगणने के लिए नहीं म ये शरीर उस अंदर बैठी हुई आत्मा का कल्यान करने के लिए मिला है ये मनुष्य का सरीर उधार करने के लिए मिला है तो इस मनुष्य शरीर को पाकर के आत्म कल्यान भी कीजिए मांस मचली यंडा नसा सराब का सेवन मत करना जिसने न किया हो उसको धन्यवाद और जो आज से छोड़ दे उसको असिरवाद और जो कभी भी न खाए उसको सुभासिरवाद और जो सतसंग सुनकर भी न छोड़े उसको क्या उसको कुछ नहीं चोड़ देना गुरुजी को चुपके से दान दे देना बंडल बेड़ी पीते हो ना बेड़ी की आदत दान कर दो और शराब की आदत दान कर दो मैं यहाँ से जाऊं तुमारा घर बदलना चाहिए भवन बदलना चाहिए परिवार Change होना चाहिए और आपकी रौनक चेंज होनी चाहिए और एक दो साल के बाद घर का कलर भी चेंज हो जाना चाहिए शब मातां और बहनों को लगे गुरुजी के आने से कुछ फाइदा हुआ है ऐसा करना आलस की यादत को भी दान कर देना हो आलस शुमत करना ये सरीर से काम करोगे सरीर सुस्त रहेगा सरीर से आराम करोगे सरीर ज़्यादा बीमार रहेगा अज मैं सुबे सुबे पैदल चल रहा था शाम को भी चलता हूँ सुबे भी चलता हूँ दो दो तीन तीन किलो मीटर बरामदे में तो शाम को में राजंदर जी को पैदल चलवाया था, और सुबह बीरिंदर को पैदल चलवाया, कोई मील जाता उसको पकड़ लेता हूँ साथ, पैदल चलना शंपरुन ब्यायाम है, दूद शंपरुन आहार है, हसना शंपरुन स्वास्त की चाभी है, और पूर्ण क्पानि पीना, बुद्धी बर्धक टानिक है, खोब पानि पीना, पानि कम पीते हूँ इसलिए बुद्धी कम है, आज से पानि पीना सुरू करना, तो कल से तुम हमको प्रविचन सुनाने लग जाओगे, पानी पीने से बुद्धी बढ़ती है इस सब बेटियां पानी पियो इसकुल में फ़स्ट आओगे टाप टाप भोजन कम खाओगा पानी पियो लंबी सांस लो खुश रहो एसी गलतियां न करो जिससे टेंसन हो मन अच्छा होगा तभी खुश रह सकोगे बिचार अच्छे होंगे तभी प्रसन रह सकोगे अन्ताकरन सुद्ध होगा तभी आनंद में रह सकोगे अंदर गड़बड है तो खुस नहीं रह सकोगे कर लोग मस्से कह रहते सांको गुर्देव आप खुश रहते हो, हमाने का मेरे अंदर कोई गड़बड है नहीं, इसलिए खुश रहता हूँ गड़बड होगा तो आदमी मुह एटता रहेगा, इसको डर लगेगा कहीं भस न जाएं, ये न हो जाएं, वो न हो जाएं जब अपना खुली किताब है, तो काय की लिए मुह एट है हो, तुम भी निर्मल रहना, और भजन भी गाना, गुरू जी के भजन याद कर लो, एक पुस्तक यहां दुकान पर मिलती है, उसका नाम है भजन वली, क्या नाम है, जितने भजन में गाता हूँ, सब उसमें लिख ले लेना, पाँच-पाँच पुस्तक ले लो, पुडोसियों को भाट दो, जब तुम गाओ तो वो भी गाएंगे, नि तुम भजन गाओगे, वो गाली गाएंगे, हाँ, उनको भी सुधारो, पुडोसी ठीक होना बहुत ज़रूरी है, याद रखना, सेवा, उदारता, दूसरों के लिए जो तुम खर्च करते हो, वह तुमारे खाते में, कर्मों के खाते में, भागे के खाते में जमा होता है, और वो कई गुना आपको मिलता है, इसलिए शेवा करना, उदार रहना, पुन्य करते रहना, लोब लालचना करना, यहां कुछ भी अपना नहीं है, आंक बंद हुई, सारा सब खतम खेल हो जाएगा, इसलिए जब तक आंक खुला है, हाथ भी खुला रखो, हिरदें भी खुला रखो, और शेवा के लिए अपनी तिजोरी भी खुला रखो, और सेवा करते रहो, अब घुटनों पे हाथ रख लो, तीन उंगुली पहला लो, पहली उंगुली उंगुठा जोड़ लो, और ससंग बे सर्जन का मंत्र बोलो, सर्वे भवन्तो सुखिना, सर्वे शंतो निरामा, सर्वे भट्राने पशंतो मांकाचे दुक्रभाधा, सुखी बसे संसारे सब, दुखिया रहे न कोई, ऐसी मेरी भावना, पोन करो प्रभुसो, शान्ति, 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 सभी स्रोता, एक मिनट इश्ट देव का ध्यान कर ले, आँखे बंद करके, ध्यान मंत्रा में बेट जाए, और ग्यारा बार लंबी शांस लेकर, शांस को बाहर निकाले, शान्ति, शारा बावना, प्रभुसो, विल मत बाहर वाई, आँणा मेश।ो, शान्ति, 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 Doorlish,